Hello friends, welcome to RK EXAM CRACKER. मैं विष्णु दत्त शर्मा एक बार फिर से आपका आपके अपने YouTube channel RK EXAM CRACKER पर स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है, अभी हाल ही में 26 जनवरी 2021 को हमने अपने देश का सबसे बड़ा त्यौहार गणतंत्र दिवस यानी republic day मनाया। और फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए जितने भी गणतंत्र दिवस republic day से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं वो सभी कवर करवाऊंगा। और फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छे और सिलेक्टेड लेवल के क्वेश्चन हैं और बार-बार ये एग्जाम्स में पूछे जाते हैं और आगे भी इनके पूछे जाने की बहुत अधिक संभावना है। इसलिए फ्रेंड्स, वीडियो को ध्यान से देखिए और एक एक क्वेश्चन को बिल्कुल ध्यान से याद कर लीजिए, क्योंकि आने वाले एग्जाम्स में ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं। और फ्रेंड्स, उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। उससे आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन लगातार मिलते रहेंगे और आप आसानी से वीडियोज़ को देख पाएंगे। तो फ्रेंड्स, आइए शुरू करते हैं आज के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन है, India celebrated which anniversary of Republic Day on 26 January 2021। जो 26 जनवरी 2021 को है, भारत ने कौन सा जो वर्षगांठ यानी एनिवर्सरी मनाई है republic day की, गणतंत्र दिवस की? तो ये थी हमारी बहत्तरवीं सेवेंटी सेकेंड एनिवर्सरी, याद करेंगे, काफ़ी important. Chief guest at Republic Day on 26 January 2021 was, जो अभी 26 जनवरी 2021 को चीफ गेस्ट मुख्य अतिथि कौन थे हमारे? तो याद करेंगे, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गया है। नो वन, अभी इस साल हमारे जो चीफ गेस्ट हैं कोई भी नहीं थे। और मैं आपको बताना चाहूँगा, अभी तक कुल 4 बार ऐसा हो चुका है कि हमारे जो गणतंत्र दिवस पर है कोई भी मुख्य अतिथि नहीं हुए हैं। इस बार को मिलाकर टोटल 4 बार ऐसा हुआ है। Republic system in Indian constitution is adopted from, जो भारत का ये रिपब्लिक यानी गणतंत्र व्यवस्था है वो कहाँ से अडॉप्ट किया गया, कहाँ से हमने लिया है? तो ये लिया है फ्रांस के संविधान से। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Republic of India was enforced on, जो भारत का रिपब्लिक यानी गणतंत्र है वो कब लागू हुआ था? तो ये हुआ था 26 जनवरी 1950 को। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूरी डेट याद करेंगे। इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, जो भारत की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली यानी संविधान सभा थी संविधान से पहले, adopted the Indian constitution on, Bharat के संविधान को कब अपनाया था उसने? तो इसने अपनाया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट है, इसको भी बार बार एग्जाम्स में पूछा गया है। Sorry, total time taken in formation of Indian constitution was, जब भारत का संविधान बनाया गया उसको बनाने में कुल कितना समय लगा था? तो ये लगा था 2 साल 11 महीने और 18 दिन का।
Who hoist the Indian national flag on Republic Day? जो गणतंत्र दिवस है उस पर भारत का जो ध्वज है या झंडा है उसको कौन फहराते हैं, कौन ध्वजारोहण करते हैं? तो ये करते हैं प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, भारत के राष्ट्रपति। और जो स्वतंत्रता दिवस है 15 अगस्त को जो झंडा फहराते हैं वो प्रधानमंत्री फहराते हैं। Who hoist the national flag in states on Republic Day? जो गणतंत्र दिवस पर जो राज्य हैं, भारत के विभिन्न राज्य हैं, उनमें जो राष्ट्रीय झंडा फहराते हैं वो कौन फहराते हैं? तो ये फहराते हैं गवर्नर ऑफ स्टेट यानी राज्यों के राज्यपाल। First Republic Day was celebrated on, जो पहला republic day सेलिब्रेट किया गया, मनाया गया, वो कब मनाया गया था? ये मनाया गया था 26 जनवरी 1950 को। Who was the chief guest on first Republic Day of India? Bharat ने जो पहला republic day यानी गणतंत्र दिवस मनाया 1950 में, उस समय मुख्य अतिथि कौन थे? तो ये थे सुकरानो और ये इंडोनेशिया के प्रेसिडेंट थे, राष्ट्रपति थे। First Republic Day function was held at, जो republic day का फंक्शन था, समारोह था, वो कहाँ पर मनाया गया था पहला republic day? तो ये मनवा सॉरी मनाया गया इरविन स्टेडियम दिल्ली के अंदर। Who was the president of India when Republic of India was in force? जब भारत का गणतंत्र लागू हुआ उस समय पे भारत के राष्ट्रपति कौन थे? तो ये थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और ये भारत के पहले राष्ट्रपति थे। Chief guest at Republic Day on 26 January 2020 was, देखिए अभी इस साल तो कोई भी चीफ गेस्ट नहीं था 2021 में, तो हमको पिछले साल का जो चीफ गेस्ट थे वो याद करना होगा। तो पूछा गया 26 जनवरी 2020 को गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि कौन थे? तो ये थे जेयर बोल्सनारो और ये ब्राजील के प्रेसिडेंट राष्ट्रपति थे। Who design the Indian national flag? जो भारत का राष्ट्रीय ध्वज है, राष्ट्रीय झंडा है, उसको किसने डिजाइन किया? तो ये किया था पिंगली वेंकैया ने। काफ़ी इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा गया क्वेश्चन। इन इंडियन फ्लैग, जो भारत का फ्लैग है उसमें पहले चरखा होता था, चरखा वाज रिप्लेस्ड बाय चक्रा, उसके बाद ये चक्कर से उस जो चरखे का स्थान है वो चक्कर ने ले लिया। तो ये कब लिया गया, किस डेट को? ये लिया गया था 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को, यानी 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को चरखे के स्थान पर भारत के राष्ट्रीय ध्वज में चक्कर का स्थान आ गया। Ratio of length and breadth काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार पूछा जाता है एग्जाम्स में। In Indian national flag is, जो भारत का राष्ट्रीय ध्वज है उसमें जो लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना होना चाहिए, कितना होता है? तो ये होता है थ्री is to to, यानी तीन और दो का ratio. Name of chakra present in national flag is, जो भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज है उसमें जो चक्कर प्रेजेंट है उसके चक्कर का जो नाम क्या है? तो इसको बोलते हैं हम अशोक चक्कर या फिर धर्म चक्कर।
Chakra made on Indian national flag is taken from, जो चक्कर है भारत के राष्ट्रीय ध्वज में झंडे में, वो कहाँ से लिया गया है? तो ये लिया गया है सारनाथ पिलर ऑफ अशोका, यानी जो अशोक का सारनाथ का स्तंभ है वहाँ से लिया गया। First prime minister PM of independent India was, जो भारत के पहले, जो स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री थे वो कौन थे? तो ये थे Pandit Jawaharlal Nehru. First home minister and information broadcasting minister of independent India was, Bharat के जो पहले यानी गृह मंत्री और जो सूचना एवं प्रसारण मंत्री थे वो कौन थे? तो सही आंसर होगा ये सरदार वल्लभ भाई पटेल थे ये। Okay, first finance minister, friends ये जो मिनिस्ट्री से रिलेटेड इंपॉर्टेंट जो हमारा गणतंत्र लागू हुआ उसमें पे जो पहले मिनिस्टर बने, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बार बार एग्जाम में आते हैं, इसलिए इनको भी बिल्कुल ध्यान से देखिए। First finance minister of independent India was, जो भारत के पहले, स्वतंत्र भारत के पहले जो वित्त मंत्री थे कौन थे? तो ये थे R Shanmukham Chetty ji. First law minister of independent India was, स्वतंत्र भारत के पहले जो कानून मंत्री थे वो कौन थे? तो ये थे doctor Bhimrao Ambedkar ji. First defence minister of independent India was, Bharat के जो स्वतंत्र भारत के पहले रक्षा मंत्री थे वो कौन थे? ये थे Sardar Baldev Singh. First railway and transport minister of independent India was, स्वतंत्र भारत के पहले रेलवे और जो ट्रांसपोर्ट यानी परिवहन मंत्री थे वो कौन थे? ये थे doctor John Mathai. First education minister of independent India was, स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? ये थे Maulana Abul Kalam Azad. First commerce minister of independent India was, स्वतंत्र भारत के पहले वाणिज्य मंत्री कौन थे? ये थे C H Bhabha ji. First food and agriculture minister of independent India was, स्वतंत्र भारत के पहले खाद्य और कृषि मंत्री कौन थे? ये थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, काफ़ी important. First food and supply minister of independent India was, स्वतंत्र भारत के पहले उद्योग और जो आपूर्ति मंत्री हैं वो कौन थे? ये थे Shyama Prasad Mukherjee ji. First labour minister of independent India was, स्वतंत्र भारत के पहले जो श्रम मंत्री थे वो कौन थे? ये थे बाबू जगजीवन राम। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा गया question. First health minister of independent India was, स्वतंत्र भारत के पहले जो स्वास्थ्य मंत्री थे वो कौन थे? तो ये एक फीमेल थी Rajkumari Amrit Kaur ji. First communication minister of independent India was, स्वतंत्र भारत के पहले जो संचार मंत्री थे वो कौन थे? ये थे Rafi Ahmad Kidwai ji. First president of India was, Bharat के जो पहले राष्ट्रपति थे वो कौन थे? ये थे doctor Rajendra Prasad. First vice president of India was, Bharat के जो सबसे पहले उपराष्ट्रपति थे वो थे doctor Sarvepalli Radhakrishnan ji.
First deputy prime minister of India was, जो भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे वो कौन थे? ये थे Sardar Vallabh Bhai Patel. First mines and energy minister of independent India was, जो भारत के पहले माइंस यानी खान और जो ऊर्जा मंत्री हैं वो कौन थे? ये थे Narhar Vishnu Gadgil. First relief and rehabilitation minister of independent India was, स्वतंत्र भारत के पहले जो राहत एवं पुनर्वास मंत्री, रिलीफ एंड रिहेबिलिटेशन मिनिस्टर कौन थे? ये थे K C Neogy ji. First governor general of independent India was, स्वतंत्र भारत के जो सबसे पहले गवर्नर जनरल थे वो कौन थे? ये थे Lord Mountbatten ji. First viceroy of India was, Bharat के जो सबसे पहले वाइसराय थे वो कौन थे? ये थे लॉर्ड कैनिंग। फ्रेंड्स, ये फर्स्ट जो मैं अभी बता रहा हूँ गवर्नर जनरल और वाइसराय, ये तो काफ़ी बार पूछे गए एग्जाम्स में question. Last governor general of independent India was, जो स्वतंत्र भारत के सबसे अंतिम शासक, सॉरी अंतिम गवर्नर जनरल थे वो कौन थे? तो ये थे सी राजगोपालाचारी जी। और ये भारत के एकमात्र गवर्नर जनरल थे, ये भारत से थे, पहले इससे इंग्लैंड से थे, वो ब्रिटिश थे। Governor general of India at the time of revolt of 1857 was, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी उस समय पे भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? तो ये थे लॉर्ड कैनिंग, और पहले वॉइसराय भी थे। Name of India's national flag is, जो भारत का राष्ट्रीय ध्वज यानी राष्ट्रीय झंडा है उसका नाम क्या है? तो ये है ट्राई कलर या हम इसको तिरंगा बोलते हैं। A national flag is not only symbol of our freedom but also the symbol of all people's freedom. ये एक स्टेटमेंट है, ये स्टेटमेंट किनके द्वारा कही गई? यानी जो एक ध्वज है, एक राष्ट्रीय ध्वज है, वो सिर्फ हमारी ही स्वतंत्रता नहीं बल्कि पूरे जो सभी लोग हैं उनकी स्वतंत्रता का एक सिंबल है, प्रतीक है। ये स्टेटमेंट दी गई थी जवाहरलाल नेहरू की, उनका कथन है ये। Composer of India's national anthem, जो भारत का नेशनल एंथम यानी जो राष्ट्रीय गान है जनगण मन, उसके कंपोजर और उसके रचयिता कौन है? तो ये है Rabindranath Tagore. Three coloured strips in India's national flag are of, जो तीन कलर की, तीन रंगों की पट्टियाँ हमारे राष्ट्रीय ध्वज में, वो कौन से रंग की हैं? यह है सैफरन, वाइट, ग्रीन, यानी जो केसरिया, सफ़ेद और हरा, ये सभी को पता होगा। और बीच में जो है वो अशोक चक्कर है, उसमें 24 तिलियां हैं और वो ब्लू कलर का, इसका कलर भी याद करेंगे, ब्लू कलर का है। Mahatma Gandhi started the civil disobedience movement, जो महात्मा गांधी हैं उन्होंने जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट यानी सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू किया, किस साल? ये किया था 1930 में। फ्रेंड्स, ये हमारे स्वतंत्रता से रिलेटेड बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बार बार एग्जाम्स में आते हैं, इसलिए इनको बिल्कुल ध्यान से याद कर लीजिए। Mahatma Gandhi started the quit India movement, Mahatma Gandhi ने जो भारत छोड़ो आंदोलन है वो कब स्टार्ट किया? ये शुरू किया उन्होंने 1942 में।
Composer of India's national song, जो भारत का राष्ट्रीय सॉरी गीत है, पहले हमने नेशनल एंथम देखा था, अब नेशनल सॉन्ग है, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम, तो उसके कंपोजर रचयिता कौन है? तो यह है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। स्लोगन ऑफ, एक स्लोगन दिया गया, नारा दिया गया, give me blood I will give you freedom, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। ये नारा किन के द्वारा दिया गया? ये दिया गया सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। स्लोगन ऑफ इनकलाब जिंदाबाद वाज गिवन बाय। फ्रेंड्स, ये स्लोगन से रिलेटेड क्वेश्चन भी बार बार एग्जाम्स में आ रहे हैं, इसलिए इनको बिल्कुल ध्यान से अच्छे से कर लीजिए। जो इनकलाब जिंदाबाद है, ये नारा किन के द्वारा दिया गया? ये दिया गया भगत सिंह के द्वारा। स्लोगन ऑफ वंदे मातरम, वंदे मातरम का नारा किसने दिया? ये दिया बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने। Slogan of quit India, Bharat छोड़ो का नारा किन्होंने दिया? ये दिया महात्मा गांधी ने। Slogan of Swaraj is my birth right and I shall have it, कि स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, ये नारा किनके द्वारा दिया गया? ये दिया गया बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। Slogan of Jai Hind was given by, Jai Hind का नारा किनके द्वारा दिया गया? ये दिया गया सुभाष चंद्र बोस के द्वारा। Slogan of do or die was given by, करो या मरो का जो नारा है वो किनके द्वारा दिया गया? ये दिया गया महात्मा गांधी के द्वारा। स्लोगन ऑफ आराम हराम है, आराम हराम है, ये नारा किन्होंने दिया? तो ये दिया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट, स्लोगन ऑफ जय जवान, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जय जवान जय किसान, जो जय जवान जय किसान है इसका नारा किन्होंने दिया? ये दिया लाल बहादुर शास्त्री ने। स्लोगन ऑफ जय जवान, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफ़ी रिपीटेड। जय जवान जय किसान जय विज्ञान, जो जय विज्ञान ऐड कर दिया गया इसमें, ये नारा किन के द्वारा दिया गया? ये दिया अटल बिहारी वाजपेयी ने। Slogan of go back to Veda, Vedas, यानी एक नारा है जो है वापस वेदों की ओर लौटो, ये किन के द्वारा दिया गया? ये दिया स्वामी दयानंद सरस्वती ने, जो आर्य समाज के संस्थापक थे। स्लोगन है एक और, one religion one caste and one God for all human beings, ये जो स्लोगन है, ये नारा है किनके द्वारा दिया गया? यानी जो एक धर्म एक जाति और एक भगवान पूरी मानव जाति के लिए, ये नारा दिया गया नारायण गुरु के द्वारा। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये भी। Under which article of constitution Supreme Court declared the right of hoisting national flag as the fundamental right? पूछा गया है संविधान के कौन से आर्टिकल अनुच्छेद के तहत जो सुप्रीम कोर्ट यानी हमारा जो सर्वोच्च न्यायालय है, उसने जो राष्ट्रीय ध्वज, राष्ट्रीय झंडे को फहराने का जो राइट है, अधिकार है, वो उसको एक फंडामेंटल राइट यानी मौलिक अधिकार घोषित किया है। तो ये आर्टिकल कौन सा आर्टिकल है? तो ये है अंडर आर्टिकल 19 ए यानी जो 19 ए अनुच्छेद है उसके तहत ये किया गया है, ये मौलिक अधिकार घोषित किए गए हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लिए। ये जो क्वेश्चन है ये बार बार एग्जाम्स में आ रहे हैं और आगे भी ये पूछे जाएंगे, इसलिए इनको बिल्कुल ध्यान से याद कर लीजिए। और फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे इससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको ये क्वेश्चन पसंद आए हैं तो वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर भी करें। और फ्रेंड्स, ऐसे ही लगातार वीडियोज़ के लिए, डेली क्लासेज के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। उससे आपको हमारे वीडियोज़ के लगातार नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप आसानी से वीडियोज़ को देख पाएंगे। तो फ्रेंड्स, इन्हीं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ आज की वीडियो को समाप्त करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे क्वेश्चन और अच्छे कंसेप्ट्स के साथ। तो फ्रेंड्स, थैंक यू।